चेहरे के जिद्दी दाग धब्बे, कालापन, झाइयाँ, झुर्रियाँ जैसी समस्याओं को कुछ ही दिनों में जड़ से ख़त्म कर देती है फिटकरी।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप सभी अच्छे ही होंगे। बहुत बार आपके कमेंट्स आते हैं कि चेहरे पे जो कालापन हो गया है, जो झाइयाँ हो गई है, उस कालेपन को हटाने का कोई सरल सा उपाय बताइए वाकई में जो काम करे। तो मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया था और आज फिर से मैं एक वीडियो आपके लिए प्रॉपर यहाँ पे बना करके बता रही हूँ। ये मेरे हाथ में है फिटकरी और ये एक वरदान से कम नहीं है आपकी स्किन के लिए। फिटकरी जो लोग अपनी स्किन केयर के लिए इस्तेमाल करते हैं, एक तो उनकी स्किन यंग और टाइट बनी रहती है, इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है, साथ ही इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती है। तो आपके चेहरे पे जो दाग धब्बे हैं, चाहे से पिंपल्स के बाद जो दाग रह जाते हैं, चाहे से वो है, चाहे से झाइयाँ हैं, या यहाँ पे हमें बहुत ही ज़्यादा कालापन सा हो जाता है जब भी हम धूप में निकलते हैं तो टैनिंग की वजह से चेहरा काला पड़ जाता है। तो ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होने की वजह से किसी भी तरह के कालेपन को ख़त्म करने के लिए फिटकरी बहुत कारगर चीज़ है, बहुत कारगर दवाई है, आप यूँ कह सकते हैं। और ना सिर्फ आपके कालेपन को ही दूर करने के लिए, जैसे मैंने आपको बताई दिया कि एंटी एजिंग के लिए भी बहुत कारगर है, और साथ ही साथ आपकी स्किन पे जो एक्स्ट्रा ऑयल निकलता रहता है उसे कंट्रोल करने के लिए भी फिटकरी बहुत कमाल की चीज़ है। आपकी स्किन के पोर्स को श्रिंक करने का काम करती है। जिन लोगों को ओपन पोर्स की समस्या हो जाती है, चेहरे पे बहुत ज़्यादा गड्ढे गड्ढे से दिखाई देते हैं, तो बहुत काम की चीज़ है, बहुत ही गुणकारी ये चीज़ है, आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। स्किन केयर के लिए हमें इसे इस्तेमाल करना चाहिए। कैसे इस्तेमाल करना है, सरल से सरल तरीका मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। मार्केट में आपको ईजिली ये मिल जाएगा, दस पंद्रह रुपए का ये इस तरह का पत्थर होगा। और इसको आप देखिए इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे ये पत्थर है ऑलरेडी इसी तरह से भी यूज़ कर सकते हैं और इसका पाउडर बना करके रख सकते हो, उससे उस तरह से भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों तरीके मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ किस तरह से आप इसे गुलाब जल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, किस तरह से आप इसे ग्लिसरीन के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं और किस तरह से आप इसे कोकोनट ऑयल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो चीज़ें हैं, ग्लिसरीन हम इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है तो आपकी स्किन को हील करने का काम करती है, आपकी स्किन को एकदम सॉफ्ट बनाए रखती है और साथ ही मॉइस्चराइजर का काम भी करती है। वहीं पे कोकोनट ऑयल के बेनिफिट आप सभी जानते ही होंगे कि भर भर के इसमें विटामिन ई पाई जाती है, साथ ही साथ ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स भी होते हैं, तो एंटी एजिंग का भी काम करता है और आपकी स्किन के कलर को भी फेयर करने का काम करता है। बहुत कारगर चीज़ है। एंड गुलाब जल जो है ना, गुलाब जल मतलब एक बहुत बढ़िया टोनर का काम करता है। चेहरे के जो पोर्स ओपन हो जाते हैं तो उन्हें श्रिंक करने का काम करता है, एक क्लिनजर का भी काम करता है और आपकी स्किन को हाइड्रेट करने का भी काम करता है। गर्मियों के मौसम में वरदान से कम नहीं है। अगर खाली आप गुलाब जल भी डेली अपनी स्किन पे डेली इस्तेमाल करते हो तो आप देखोगे कि पिंकिश ग्लो आपके स्किन पे दिखना शुरू हो जाता है। बाकी फिटकरी को आप कैसे इन सब चीज़ों के साथ मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं ताकि आपको उन चीज़ों के भी बेनिफिट मिले और फिटकरी का भी बेनिफिट मिल जाए। डायरेक्ट आपको नहीं लगाना है, मैं आपको बताने वाली हूँ किस तरह से आप लगाएंगे। फिटकरी में एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटी इंफ्लामेटरी गुण होते हैं और एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी होती है। तो पिंपल्स को क्योर करने के लिए भी फ़ायदेमंद है। अगर आपके चेहरे पे कोई रेडनेस हो जाती है, फंगस जैसी कोई भी प्रॉब्लम है, स्किन से रिलेटेड दाने निकल आते हैं, तो उससे भी ये फाइट करेगी। और साथ ही साथ एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ भी इसमें है। तो जैसे जब भी जेंट्स लोग इसको ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं दाढ़ी बनाते समय, अगर कहीं कट what लग जाता है तो फट से इसको उस जगह पे रगड़ देते हैं, तो ब्लड का जो फ्लो है एकदम से तुरंत ही बंद हो जाता है। तो यहीं से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी काम की ये चीज़ है। और चलिए अभी हम इसको कैसे इस्तेमाल करेंगे, इन सब चीज़ों के साथ हम इस पे बात करेंगे। सबसे पहले तो सिंपल तरीका कि आपने एक फिटकरी का इस तरह का टुकड़ा लेना है और जो लोग पाउडर फॉर्म की मैं इसको कन्वर्ट करके यूज़ करना चाहते हैं वो इसे एक पाउडर बना लें। ये देखिए मैंने पाउडर भी तैयार करके यहाँ पे रख लिया है। तो ये है फिटकरी का पाउडर। इसको बनाने के लिए आपको क्या करना है कि फिटकरी को पहले थोड़ा थोड़ा सा क्रश कर लेना है, फिर मिक्सर जार में इसे ब्लेंड करके बहुत ही फाइन पाउडर बनाना है। जितना आपसे कोशिश हो सकती है उतना फाइन आपने इसको रखना है, क्योंकि अगर आपका ये दरदरा रहता है तो जब आप इसको अपने स्किन पे रब करोगे डायरेक्टली तो ये आपको स्क्रैच वगैरह पड़ सकते हैं या रेडनेस हो सकती है चेहरे पे, तो आपको उस तरीके का नहीं लेना है, आपको बिल्कुल फाइन पाउडर लेना है। अदरवाइज सिंपल सॉल्यूशन तो मैं आपको बता ही रही हूँ। तो ये टुकड़ा हमने लिया। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि गुलाब जल के साथ हम इसे कैसे इस्तेमाल करते हैं, कर सकते हैं। तो देखिए ये लिया मैंने गुलाब जल और अब देखिए डायरेक्ट ही मैं इस फिटकरी के ऊपर इस गुलाब जल को इस तरीके से फेंक रही हूँ। लगभग एक चम्मच, आधी चम्मच जितना भी आपको चाहिए उतना अगर आपने इस तरीके से ले लेना है। थोड़ी देर के लिए इस फिटकरी को आपने इस तरह से इस गुलाब जल में घुमाना है। थोड़ी सी देर के लिए मतलब पाँच सात बार इसको घुमाइए आप और फिर इसको उठा करके आप साइड कर लीजिए। और अब ये जो पानी आपके पास रह गया है, एक जादुई पानी बन के रेडी हो गया है। इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। आप इसे लगभग हफ्ते भर के लिए बना लीजिए। स्प्रे बॉटल होती है ना, उस उसमें आप डाल करके इसको यूज़ कर सकते हो। डेली अपनी स्किन पे रात को सोने से पहले स्प्रे कर सकते हो, या फिर अपने चेहरे को क्लीन करने के लिए आप कॉटन में लीजिए और अपने चेहरे को अच्छी तरह से इसे क्लीन कीजिए। एंड जो मैं यहाँ पे तरीका आपको बताने वाली हूँ, तो ये देखिए आपने जस्ट इसको लेना है, अपने आप पाम में भी ले सकते हो और इस तरीके से भी लेके आपने इस तरीके से इसको अपने चेहरे पे लेकर के थपथपाना है, ताकि आपके चेहरे के जो पोर्स हैं उन पोर्स के अंदर तक ये जाए और अच्छी तरह से आपकी स्किन के लेयर्स के अंदर जब जाएगी तो प्रॉब्लम जड़ से ख़त्म होगी। तो जितना भी जब आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करोगे तो आपकी स्किन जो है ना धीरे धीरे से फेयर होना शुरू हो जाती है और जि, जो जिद्दी दाग धब्बे हैं जैसे झाइयाँ है या पिंपल्स के दाग हैं, कालापन है, तो वो धीरे धीरे से ख़त्म होना शुरू हो जाता है। तो सबसे सिंपल तरीका ये ये था आपका। अब बात करते हैं कि कोकोनट ऑयल के साथ आप इसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि कोकोनट ऑयल के बेनिफिट भी आपको मिले और साथ ही साथ ये जो हमने फिटकरी ली थी इसका भी बेनिफिट हमें मिले। भाई जो भी फिटकरी का इस्तेमाल करता है उसकी जो स्किन है एक तो यंग होना शुरू हो जाती है और फेयर होना शुरू हो जाती है, क्योंकि आपकी स्किन को टाइट करने का काम करता है, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज इसमें है। तो देखिए अब कैसे आपने कोकोनट ऑयल के साथ इसे इस्तेमाल करना है। मैंने यहाँ पे ये cold pressed virgin coconut oil लिया है और यहाँ पे जो मेरे पास देखिए गुलाब जल, मैंने क्या किया था अभी फिटकरी लिया, इसके ऊपर गुलाब जल डाला था, तो ये इसी गुलाब जल के अंदर मैं ले रही हूँ। अगर आपके पास इस तरीके का नहीं है, आपने खाली फिटकरी को ही इस्तेमाल करना है, तो आप जस्ट फिटकरी दोबारा से इसी तरह से इसमें पोर करोगे। मैं ये जो गुलाब जल है इसके साथ ही आप गुलाब जल स्किप भी कर सकते हैं और ऐड भी कर सकते हैं। ऐड करोगे तो गुलाब जल के बेनिफिट भी मिल जाएंगे, फिटकरी के बेनिफिट भी मिल जाएंगे और साथ ही जो हम यहाँ पे कोकोनट ऑयल ऐड करने वाले हैं इसके बेनिफिट भी मिलेंगे। सेम इसी तरह से जितना मैंने यहाँ पे गुलाब जल को ऐड किया था लगभग आधी जैसी चम्मच, उतना ही मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल को यहाँ पे ऐड किया है आधी जैसी चम्मच के करीब। दोबारा से मैं इसको इस तरीके से मिक्स करूँगी, थोड़ी सी देर के लिए फिटकरी को इसमें ऐड करके इस तरह से घुमाऊंगी। आप डायरेक्टली भी इसे, अगर कोकोनट ऑयल आपने इसके ऊपर ऐड किया है तो आप ले करके इस तरीके से इससे अपने स्किन पे रब कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। फिटकरी के फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, जैसे मैंने आपको बता ही दिया कि जब जेंट्स लोग दाढ़ी बना रहे होते हैं, कट लग गया, तो वो इसी तरह से लेते हैं फिटकरी को पानी में डिप करके और इस तरह से रब कर देते हैं उस जगह पे। आप यूज़ करके देखिएगा। देखिए मेरी बातों में या किसी और कहीं और से आपने वीडियो देख ली तो उस पे, उस बेसिस पे रिजल्ट आपको इमेजिन नहीं करने हैं, आपको इसे यूज़ करना है। जब तक आप खुद से इसे यूज़ नहीं करोगे तो रिज़ल्ट आपको नहीं मिलने वाले हैं, देखने भर से रिज़ल्ट नहीं मिलते हैं। ये चीज़ मैं आपको पहले भी बहुत बार बोल चुकी हूँ। तो इस तरीके से आपने लेना है और इसको यूँ यूज़ कर सकते हैं। बाकी जो हमने यहाँ पे कोकोनट ऑयल, गुलाब जल और फिटकरी के साथ ये लिया था, तो इसको आप मिक्स करके इस तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से रब करेंगे अपने चेहरे पे। डेली रात को सोने से पहले पहले चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लेना है और इस तरीके से आपको इसे मसाज करना है। बाकी रह गई पाउडर की बात, तो पाउडर अगर आप ले रहे हैं तो आधी चम्मच आपने कोकोनट ऑयल की ले ली, आधी ही चम्मच आपने गुलाब जल की ले ली और यहाँ पे आधी ही चम्मच आप ले लोगे ये जो हमने फिटकरी का पाउडर तैयार किया था। अब देखिए इसे आपने बहुत बढ़िया तरह से मिक्स करना है ताकि ये जो चीज़ें हैं अच्छे से और ये जो फिटकरी का पाउडर है ये अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए इस लिक्विड के अंदर। इतना आपको इसे मिक्स करना है। फिंगर की मदद से अगर आप मिक्स कर रहे हो तो आपको पता चलता जाएगा कि भाई हाँ, अब कोई भी किसी भी तरह का कण जो है इसमें नहीं रह गया है। तो थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा, लेकिन आपने टाइम लगा करके अच्छे से मिक्स करना है, तभी आपने इसको अपने चेहरे पे लगाना है। पहले तो आपने इस तरीके से अच्छे से इसको अपने चेहरे पे लगा लेना है। आप हल्के हाथों से मसाज करते हुए भी लगा सकते हो या फिर आप अभी इसको लगा लीजिए, दस कर मिनट लगे रहने दीजिए। फिर उसके बाद अच्छे से अपने चेहरे पे इस तरीके से मसाज करते हुए, स्क्रब करते हुए इसे उतार लीजिए। अपने चेहरे को आप धो लीजिए। अगर आपको थोड़ा सा चिपचिपापन लग रहा है तो आप फेस वॉश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फेस वॉश का चुनाव हमेशा इस तरह से कीजिए कि ज़्यादा उसमें केमिकल ना हो। तो इस तरह से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। डेली आप दस मिनट के लिए अगर ये काम करते हो, चाहे इसे सुबह कर रहे हो, रात को सोने से पहले कर रहे हो, तो आप देखोगे कि खुद ब खुद आपकी स्किन जो है ना वो सुधरना शुरू हो जाती है। बेजान रूखी स्किन भी ना ग्लो करना शुरू कर देती है। ये देखिए इस तरीके के रिजल्ट आपके सामने होते हैं। अब बात कर लेते हैं ग्लिसरीन की। अगर आप इसे ग्लिसरीन के साथ इस्तेमाल करने वाले हैं तो एक तरीका तो डायरेक्ट अगर आप ये पत्थर का इस्तेमाल कर रहे हो तो वैसे ही सेम आप इस कटोरी में लेंगे और ग्लिसरीन इसके ऊपर ऐड करेंगे और फिर डायरेक्टली आप इसे लेकर के इस तरीके से अपनी स्किन पे रब करेंगे। तो इस तरीके से भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं डायरेक्टली। और बाकी जैसे मैंने बताया कि गुलाब जल आधी चम्मच, आधी चम्मच कोकोनट ऑयल और आधी वन फोर्थ टी स्पून के जितना ग्लिसरीन। ग्लिसरीन थोड़ा सा थिक होती है जब आप इसे यूज़ करते हैं, इसलिए इसकी क्वांटिटी कम रखिएगा। तो इस तरीके से आप सारी चीज़ों को मिक्स करके और ये जो फिटकरी है इसके आधी चम्मच पाउडर के साथ अच्छे से मिक्स करके तब भी आप इसे इस तरीके से अच्छे से अपनी स्किन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तरीका जो भी आपको सही लगे उस तरह से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट फिटकरी के आपको देखने को मिलते हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। एक बार फिर से कहना चाहूँगी कि सिर्फ देखना नहीं है, आपने यूज़ करना है तभी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। बाकी इसी तरह के और भी अच्छे वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। लाइक कीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, बाकी शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, बाय बाय।